नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हमने ज्योतिष ज्ञान के नाम से सीरीज चलाई है, जिसमें करीब 37-38 वीडियो हो चुके हैं। उसके अंदर फ्रॉम द वेरी बेसिक से लेके और एडवांस तक astrology हम लोग पढ़ाएंगे। और अगर आप उन सारे पार्ट्स को देखते हैं तो आप एक अच्छे एस्ट्रोलॉजर बन सकेंगे, ये मेरा मानना है 100%। अब आगे चलते हैं। पिछले वाले पार्ट में हमने बताया था कि हमारे जो ग्रह हैं उनकी मित्रता, कौन-कौन ग्रह किसका मित्र है, प्लस हमने ये भी बताया था कि ग्रहों के मित्र कैसे निकालते हैं। अगर आपको मालूम ना हो, वो टेबल याद ना हो कि सूर्य के कौन मित्र हैं, चंद्रमा के कौन मित्र हैं, तो ये भी बताया था कि उनके मित्रों को कैसे निकाला जाए टेबल से। वो आपको बताया था कि उनके मित्रों को कैसे निकाला जाए। उसके लिए फॉर्मूला बताया था कि उनकी मूल त्रिकोण राशि को लगन बना के और फिर आपको दूसरे, चौथे, पांचवें, आठवें, नौवें और बारहवें भाव में देखना है जो राशि है उसके स्वामी मित्र होंगे और जो उस, उसके अलावा उसके स्वामी बाकी स्वामी शत्रु। तो ये आपको बताया था। आज आपको बताने जा रहे हैं और इंपॉर्टेंट चीज, बहुत इंपॉर्टेंट, जहां हम पहुंच गए हैं धीरे धीरे आगे। अब बताएंगे कि सभी लग्नों के लिए शुभ अशुभ ग्रह कौन कौन से होते हैं। ये बड़ा आ, मतलब पेचीदा मामला रहता है कि भाई जो वृषभ लगन वाली कुंडली है या मेष लगन वाली कुंडली है या सिंह लगन वाली कुंडली है, उनके लिए कौन से ग्रह शुभ हैं, कौन से ग्रह अशुभ हैं, ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। अगर आप ये सब चीजें ध्यान रखेंगे तो आप प्रेडिक्शन अच्छी कर पाएंगे। तो प्रेडिक्शन करना कैसे है, क्योंकि आपको शुभता अशुभता निकालनी है, कौन से ग्रह शुभ है, कौन से ग्रह अशुभ है। इसमें मैं आपसे एक बात ये जरूर कहना चाहूंगा कि शुभ अशुभ दो तरीके के हो गए। एक शुभ अशुभ तो वो हुए जो आपके नैसर्गिक रूप से शुभ अशुभ, यानी नेचुरली जो आपके शुभ अशुभ ग्रह हैं, जैसे गुरु शुक्र जो हैं वो आपके नेचुरली शुभ अशुभ शुभ ग्रह हैं, और राहु मंगल सूर्य शनि ये आपके केतु ये आपके नेचुरली रूप से अशुभ ग्रह माने जाते हैं, और गुरु शुक्र जो है शुभ ग्रह माने जाते हैं। चंद्र बुध भी शुभ ग्रह माने जाते हैं अगर वो अकेले हों और पक्षबली हो चंद्रमा। लेकिन ये शुभ अशुभ की जो बात हो रही है, ये बात हो रही है कि कुंडली के हिसाब से कौन शुभ हो रहा है। मतलब हो सकता है कि एक शुभ ग्रह भी, यानी एक नैसर्गिक शुभ ग्रह भी कुंडली के हिसाब से वो अशुभ ग्रह बन जाए, क्योंकि उस पर ऐसे भावों का स्वामित्व हो। तो आज हम चलेंगे कि किन किन भावों के स्वामी शुभ होते हैं, किन किन भावों के स्वामी अशुभ होते हैं, ये कैसे हम लोगों को मालूम चले, इसी बारे में ये एग्जाम्पल दिया है। पहला सबसे इंपॉर्टेंट इसमें चीज है कि त्रिकोण के स्वामी, यानी पहले, पांचवें और नवे, ये नवे भाव के स्वामी पहला, पहला त्रिकोण में भी आता है, केंद्र में भी आता है, पहला, पांचवा और ये नवा भाव, इनके स्वामी जो होते हैं ये शुभ होते हैं कुंडली के लिए। यानी कोई भी कुंडली हो तो उसमें पहले भाव का स्वामी यानी लगन का स्वामी हो गया लग्नेश हो गया, पांचवें भाव का स्वामी पंचमेश हो गया, नवे भाव का स्वामी नवमेश हो गया। ये तीनों ग्रह शुभ होते हैं, यानी इनकी दशा अच्छी जाती है, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं होती। इनकी दशा में आपको रिजल्ट अच्छे मिलते हैं। ये कुंडली के लिए शुभ ग्रह माने जाते हैं, जो पहला, पांचवा और नवा भाव का स्वामी है। तो ये आप समझ गए। उसके बाद आते हैं तीन छह ग्यारह भाव। तीन छह ग्यारह भाव क्या है? तीसरा ये वाला, छठा ये वाला और ग्यारहवां ये वाला। तो तीसरा, छठा और ग्यारहवां भाव जो होता है ये अशुभ भाव कहलाता है, यानी इनके लॉर्ड्स अशुभ होते हैं, इनके स्वामी जो होते हैं वो अशुभ होते हैं, बट उनकी अशुभता में कितनी कमी आएगी या कितनी कमी नहीं आएगी ये डिपेंड करता है कि उनकी दूसरी राशि कहाँ है। कहने का मतलब ये है कि अगर किसी ग्रह की, अक्सर ग्रहों की दो दो राशियां होती हैं, सूर्य और चंद्रमा को छोड़ के, किसी ग्रह की राशि, एक राशि तीसरे भाव में है और एक राशि नवे भाव में है, तो वो ग्रह उसकी अशुभता खत्म हो जाती है, क्योंकि वो आपका एक तरीके से दूसरी राशि उसके अच्छे उसमें चली जाती है, तो ये भी भाव में चली जाती है। तो ये भी ध्यान रखना वाला जरूरी बात है कि तीन छह ग्यारह भाव के स्वामी अशुभ होते हैं, लेकिन उनकी अशुभता इस बात पर डिपेंड करती है कि उनकी सेकंड राशि कहाँ पर है। अगर सेकंड राशि उनकी त्रिकोण में है तो अशुभता कम हो जाती है। ये इनके चीज में केस में ध्यान रखना है। उसके बाद आते हैं चार, सात और दस भाव के स्वामी, यानी केंद्र के स्वामी। वैसे तो केंद्र एक, चार, सात, दस है, लेकिन हमने वहां एक को त्रिकोण में कन्वर्ट काउंट कर लिया है, तो यहाँ पे हम नहीं काउंट कर रहे हैं, अदरवाइज आप यहाँ पे भी काउंट कर सकते हैं। पहला, चौथा, सातवां, दसवां, ये केंद्र भाव होते हैं हमारे। केंद्र भाव के स्वामी में लघु पाराशरी में सिद्धांत दिया हुआ है कि केंद्र के स्वामी होने से पाप ग्रह शुभ हो जाते हैं। ये फल दीपिका के अंदर भी कहा गया है, वहां भी आप देख सकते हैं। और शुभ ग्रह में पापत्व आ जाता है, यानी केंद्र के स्वामी अगर शुभ ग्रह हों, गुरु शुक्र हो, चंद्र हो, बुध हो, तो उनके शुभ रिजल्टों में कमी आ जाती है। और केंद्र के स्वामी अगर पाप ग्रह हो, केंद्र के स्वामी मंगल हो, शनि हो, या आपका मंगल शनि सूर्य हो, तो उनके अंदर शुभता आ जाती है। वो मतलब रिजल्ट जो है पॉजिटिव देना शुरू कर देते हैं केंद्र के स्वामी। तो ये हमको ध्यान रखना है कि केंद्र के स्वामी हमारे लिए प्लस और माइनस दोनों का काम करते हैं। अगर वो अशुभ ग्रह हैं तो थोड़ा प्लस साइड में काम करते हैं, शुभ ग्रह हैं तो वो थोड़ा अशुभ साइड में काम करते हैं। तो ये केंद्र के स्वामियों के लिए बात थी। इसके साथ ही आठ और बारह भाव के स्वामी, आठ और बारह भाव के स्वामी हमेशा ही अशुभ होते हैं। इनको तो बिल्कुल जिसे कहना चाहिए कि दुष्ट भाव ही आपको मानना है। आठवें बारहवें भाव का स्वामी अच्छा नहीं होता, जिस भाव में बैठेगा उस भाव की हानि करेगा। जो ग्रह इस भाव में बैठेंगे वो ग्रह के कारकत्वों की भी हानि होती है। यानी आठवें बारहवें भाव में किसी भी ग्रह का जाना अच्छा नहीं, जिस भाव के स्वामी है वो उन भावों की हानि होगी, और आठवें बारहवें भाव के स्वामी जिन भी भावों में जाएंगे उन भाव की हानि करेंगे। तो आठवां बारहवां भाव तो कंप्लीटली अशुभ भाव बोला गया है। तीसरे छठे ग्यारह के लिए थोड़ा सा एक्सेप्शन है, क्योंकि तीसरे छठा आप ये कहेंगे कि तीसरे छठा ग्यारह मैंने यहाँ पे क्यों इंक्लूड नहीं किया, थर्ड सिक्स और इलेवन यहाँ क्यों इंक्लूड नहीं किया, वो भी तो अशुभ है। उसको यहाँ इसलिए इंक्लूड नहीं किया कि तीसरे छठे ग्यारहवें भाव में उनकी अशुभता डिपेंड करती है उसके दूसरे साइन पे, दूसरा साइन कहाँ है उनका। और दूसरी चीज ये कि तीसरे छठे भाव में और ग्यारहवें भाव में पाप ग्रह जो होते हैं नॉर्मली वो रिजल्ट बुरा नहीं करते, यानी उनको बल मिलता है इन भावों में। तीसरे छठे और ग्यारहवें भावों में जो पाप ग्रह होते हैं उनको बल मिलता है। सूर्य को बल मिलेगा, शनि को बल मिलेगा, मंगल को बल मिलेगा। तो तीसरे छठे और ग्यारहवें भाव में जो पाप ग्रह हैं, राहु को बल मिलेगा, ऐसे ग्रहों को बल मिलता है। इसके तीसरे छठे ग्यारहवें को आठ और बारह के साथ इंक्लूड नहीं किया। आठ बारह को तो मान लिया है कि बिल्कुल ही आप कहिए कि अशुभ भाव है, उसका स्वामी तो जिस भाव में जाएगा उस भाव की हानि करेगा, या जिस भाव का स्वामी उसमें आएगा वो उस भाव की हानि करेगा। बट यहां पर भी एक एक्सेप्शन है। यहां पर क्या एक्सेप्शन है कि आठवें भाव का स्वामी अगर सूर्य हो या चंद्रमा हो, आठवें भाव का स्वामी यदि सूर्य हो या चंद्रमा हो तो उसको अष्टम भाव का स्वामी होने का दोष नहीं लगता। क्यों? वो इसलिए कि सूर्य और चंद्रमा की दोनों की एक ही राशि है, तो अष्टम भाव का स्वामी वो आ जाते हैं। बाकी ग्रह तो ऐसा हो सकता है, जैसे शनि आ गया, मान लिया शनि की एक राशि अष्टम भाव में आ गई, एक राशि त्रिकोण में आ गई, तो वो कुंडली के लिए अशुभ ग्रह नहीं हुआ, क्योंकि उसकी मूल त्रिकोण राशि तो त्रिकोण में आ गई है। अच्छा, ध्यान हम रखते हैं हमेशा मूल त्रिकोण राशि का कि मूल त्रिकोण राशि कौन से भाव में है। तो शनि के लिए हम ये नहीं कहेंगे, क्योंकि शनि की राशि दस में है और ग्यारह में है, तो आप कहेंगे शनि की एक राशि तो आठवें भाव में है, एक राशि शनि की नवे भाव में है, और नवे भाव वालों के लिए हमने बोला है कि वो शुभ हो जाते हैं।
तो इसलिए दो राशि वालों के लिए तो फायदा है कि उनकी दूसरी राशि के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन सूर्य और चंद्रमा की सिर्फ एक ही राशि है, तो सूर्य चंद्रमा को इसलिए ये छूट दी गई है शास्त्रों में कि भाई अगर आप आठवें भाव के स्वामी हो तो आपको आठवें भाव के स्वामी होने का दोष नहीं लगेगा। अच्छा, दोष नहीं लगेगा मतलब क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसका मतलब ये नहीं कि वो आठवें भाव के रिजल्ट नहीं देंगे आपको, आपको कलह नहीं देंगे, आपको पीड़ा नहीं देंगे, आपको परेशानी नहीं देंगे, या आपको झगड़ा नहीं देंगे, कोर्ट केस नहीं देंगे, सब कुछ देंगे। क्योंकि आठवें भाव के स्वामी हैं तो आठवें भाव का रिजल्ट उन्होंने ही करना है, बारहवें भाव के स्वामी हैं तो बारहवें भाव का रिजल्ट उन्होंने ही करना है। हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर कराएंगे, व्यय कराएंगे अननेसेसरी चीजों पे, वो उन्होंने ही करना है। तो फिर दोष नहीं लगता, ये क्या बात हुई? दोष नहीं लगता का कारण ये होता है कि आठवें और बारहवें भाव का स्वामी अगर सूर्य और चंद्रमा हो और ऐसे में वो अगर चौथे भाव में जाके बैठ जाएं या पांचवें भाव में जाके बैठ जाएं या किसी भी भाव में जाके बैठ जाएं तो उस भाव की हानि नहीं करता। और अगर सूर्य चंद्रमा के अलावा कोई भी ग्रह आठवें भाव का स्वामी है और बारहवें भाव का स्वामी है तो वो उस भाव की हानि अवश्य करता है। उसमें मूल त्रिकोण राशि जरूर देख लेनी चाहिए कि मूल त्रिकोण राशि उसकी कौन से ग्रह भाव में आ रही है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज इसके अंदर आती है। तो आठवें बारहवें भाव में बैठे ग्रह जो होते हैं वो हम कभी भी अच्छे नहीं होते। उसमें बैठने वाले ग्रहों के कारकत्वों की हानि होती है, जिन भावों के स्वामी होते हैं उनकी हानि होती है, और ये भाव के स्वामी जिस भाव में जाए उस भाव की हानि। और एक पांच नौ त्रिकोण के स्वामी हमेशा अच्छे होते हैं। वो बात अलग है कि वो बैठे कहाँ पर हैं, वो हम आगे डिस्कस करेंगे पोजीशन का। अभी हमने केवल बताया है कि स्वामित्व के हिसाब से, कि स्वामित्व के हिसाब से पहले पांच नवे के स्वामी अच्छे, तीन छह ग्यारह भाव के स्वामी जो होते हैं वो इतने अच्छे नहीं होते। उनका अच्छा ना होना यानी अशुभता उनकी जो होती है वो डिपेंड करती है कि उनकी दूसरी राशि कहाँ पर है। और आपका दूसरे भाव का स्वामी अब आता है, दूसरे भाव का स्वामी आपका बच गया। दूसरे भाव के स्वामी का डिपेंड करता है कि उसकी दूसरी राशि कहाँ पर है और वो लगन का मित्र है या नहीं। अगर दूसरे भाव का स्वामी लगन का मित्र है तो वो आपके लिए कुंडली के लिए शुभ होगा। दूसरे भाव का स्वामी यदि लगन का मित्र है तो वो कुंडली के लिए शुभ होगा, ये आप लेके चलिए। तो दूसरे भाव के स्वामी को आपने शुभ जभी मानना है अगर वो कुंडली अगर लग्नेश का मित्र है। ये पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं जो मैंने आपको बताए, इन पॉइंट्स को आप ध्यान रखिए। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल दे देता हूं, उसके बाद आप दूसरी एग्जाम्पल भी निकाल सकते हैं। जैसे हम लोग ले लेते हैं, ये कुंडली है मेष लगन की। मेष लगन की कुंडली में देखिए पहला, दूसरा, तीसरा, क्योंकि पहले भाव में पहला नंबर राशि है तो ये पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, चौथा, पांचवा, छठा। तो इसमें देखिए पहले भाव में यानी हमने कहा त्रिकोण के स्वामी, यानी कौन कौन? देखिए पहले भाव का स्वामी कौन हुआ? मंगल। तो मंगल तो शुभ हुआ क्योंकि मंगल तो इसके अंदर लगन लॉर्ड है, मंगल तो इस कुंडली में लगन का स्वामी है, इसलिए मंगल तो शुभ हो गया, त्रिकोण का स्वामी है, उसकी मूल त्रिकोण राशि यहीं पर ही दी, दी हुई है, तो मंगल तो शुभ हो गया। शुक्र देखिए, इस कुंडली के लिए शुक्र क्या शुभ है? शुक्र इस कुंडली के लिए शुभ नहीं है, क्योंकि एक तो उसकी दूसरी राशि भी त्रिकोण में नहीं है, दूसरा ये लगन का मित्र नहीं। ये देखिए लग्नेश कौन बनता है इस कुंडली के अंदर? लग्नेश बनता है इस कुंडली में मंगल। मंगल का शुक्र मित्र नहीं है, इसलिए शुक्र इस कुंडली में शुभ नहीं है। तो शुक्र का ऐसे करके हम लोग देखेंगे। आगे चलते हैं हम चंद्रमा पे। चंद्रमा का इस कुंडली में शुभ है या नहीं है, अगर हमको ये देखना है चंद्रमा शुभ है या नहीं है, तो कैसे देखें? चंद्रमा के लिए चंद्रमा केंद्र का स्वामी है, और हमने ये कहा आपसे कि जो केंद्र के स्वामी हैं यदि वो शुभ ग्रह हो तो उनमें अशुभता आ जाती है, तो चंद्रमा इस कुंडली के लिए थोड़ा नेगेटिव हो जाता है। उसके बाद चलते हैं चंद्रमा के बाद सूर्य पे। सूर्य इसके अंदर त्रिकोण का स्वामी है, तो जाहिर है बहुत अच्छा होगा इस कुंडली के लिए, मेष लगनी कुंडली के लिए। अब आगे आते हैं शुक्र पे। शुक्र का तो हमने देख लिया कि वो लगन का मित्र नहीं है, तो इसलिए वो ये सॉरी बुध के लिए, बुध को हमने देखा कि बुध के पास कौन कौन से भाव हैं, छठा भाव है और तीसरा भाव है, तो ये दोनों अशुभ भाव हैं, तो इसलिए बुध इस कुंडली के लिए अशुभ हुआ। अब आते हैं गुरु पे। गुरु पे कौन सा भाव है? गुरु पे, गुरु के पास राशि कौन सी है? ये देखिए गुरु के पास राशि है नवे नंबर, त्रिकोण का स्वामी भी है और एक इस भाव का स्वामी है। तो चूंकि मूल त्रिकोण राशि इसकी त्रिकोण में है, इसलिए गुरु इस कुंडली में शुभ हो गया, क्योंकि त्रिकोण का स्वामी है। हमने बताया था कि एक पांच नौ भाव का स्वामी शुभ होता है। फिर इस पर आइए शनि पे। शनि को देखिए, शनि इसमें ग्यारहवें भाव का स्वामी भी है और दसवें भाव का स्वामी भी है, तो क्या शनि अशुभ है? शनि इस कुंडली में ग्यारहवें भाव का स्वामी है, क्योंकि मूल त्रिकोण राशि इसकी ग्यारहवें भाव में है और ग्यारहवां भाव हमने बताया कि अशुभ है, यानी ग्यारहवें भाव का स्वामी होना अच्छा नहीं होता, तीसरे छठे और ग्यारहवें भाव का स्वामी, इसलिए शनि इस कुंडली में अशुभ आ गया। तो ऐसे ही करके आप बाकी ग्रहों का भी शुभ और अशुभ कुंडली का निकाल सकते हैं। आ, तो आपको आइडिया अच्छा लग गया होगा और यहीं तक मुझे आपको बताना था। आगे मैं आपको इससे और आगे की चीजें पढ़ाऊंगा। तो आशा करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आई होगी। समझ में आई तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा सूचना है कि हम लोग जल्दी ही astrology क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो अपना नामांकन करा सकते हैं। इसके अलावा इफेक्टिव मैच मेकिंग के ऊपर भी क्लास हम लोग कर रहे हैं, वो भी करा सकते हैं जो इंटरेस्टेड हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण। नमस्कार।